हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। और दोस्तों आज की ये जो वीडियो है वो है MTFE की अपडेट के बारे में। पिछले तीन चार दिन से आपने देखा कि MTFE के ऊपर एक मेजर अपडेट चल रही थी। उसके बाद जो MTFE का कस्टमर केयर है उसकी तरफ से एक अनाउंसमेंट आई है। अनाउंसमेंट बोल सकते हैं या इसको इन्फॉर्मेशन बोल सकते हैं। आफ्टर द अपडेशन आपके साथ वो सारी जो नई अपडेट है वो शेयर करने जा रहा हूँ। तो बहुत सारी जो हमारी क्वेरी थी उनके जहाँ पर आपको आंसर मिलेंगे, वो पॉजिटिव हैं, नेगेटिव हैं, अच्छे हैं, बुरे हैं, हमके लिए वो सारा कुछ आपको इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगा। तो वीडियो को ध्यान से देखना, स्किप मत करना अगर आप MTFE के साथ जुड़े हुए हो तो। दोस्तों डिस्क्लेमर बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये एक इन्वेस्टमेंट प्लान है, तो अगर आपने किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप अपने रिस्क और एनालिसिस पर करना, क्योंकि मार्केट में प्रॉफिट आपका है तो रिस्क आपका रहेगा। दोस्तों MTFE की अपडेट के बाद जहां पर कुछ चीज़ें निकल के आई हैं, जो इनका कस्टमर सर्विस रहता है WhatsApp GROUP के ऊपर और टेलीग्राम के ऊपर, वहां से जो अपडेट आई है उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। जहां पर आप देख सकते हो इन्होंने बोला है कि for a long time the brokerage department of the group has received feedback from investor from the customer service department, CEO customer service and grassroot CEO editor. The brokerage department of the group has always attached great importance to the feedback from these investors. तो जितने भी जहां पर इन्वेस्टर हैं जो आपके ब्रोकरेज डिपार्टमेंट के साथ अटैच हैं, वहां से उनकी फीडबैक ले रहे हैं, उनकी जो भी क्वेरी है वो हम नीचे जहां पर आपके साथ क्लियर करने जा रहे हैं। तो नीचे इन्होंने अपने आप ही जो हमारे मेन मेन क्वेश्चन है उनके आंसर दिए हैं। जैसे पहले नंबर पर क्या है, for the information and capital security, कि MTFE में जो आपकी इन्फॉर्मेशन है, जहाँ जो आपका कैपिटल है उसकी सिक्योरिटी क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पासवर्ड जो है इनकरेक्ट हो गए, उसके बाद जो उनका एसेट में बैलेंस था वो जीरो हो गया था। और सबसे बड़ा मुद्दा पिछले दस दिन में यही रहा है। तो कंपनी ने इसके ऊपर यही बोला था कि आपका पासवर्ड जहाँ तो किसी के पास है, जहाँ आपका पासवर्ड जो है चुरा लिया गया है, जहाँ जो कंपनी की रजिस्ट्रेशन रहती है वहाँ पर one two three four five six जो पासवर्ड कंपनी की तरफ से बनता है आप उसको रीसेट नहीं करते, इसकी वजह से आपका एसेट जो है वो जीरो हो रहा है। और इसके ऊपर भी कंपनी ने क्या बोला है कि अभी कंपनी के पास जो आपकी इन्फॉर्मेशन है, जहाँ आपका जो कैपिटल है उसकी सिक्योरिटी क्या है। The technical department is now develop the new version which will replace the payment password to Google verification code. जहां पर इन्होंने बोला कि जो टेक्निकल डिपार्टमेंट है उसने क्या किया है, न्यू वर्जन में जो आपका पेमेंट पासवर्ड था, पहले जो पेमेंट पासवर्ड था उसको रिप्लेस कर दिया है GOOGLE VERIFICATION CODE के साथ। तो अब तो अब आप GOOGLE VERIFICATION CODE को है यूज कर पाओगे पेमेंट को ट्रांसफर करने के लिए। दूसरा जहां पर इन्होंने बोला है कि when the new version is developed, withdrawal from the wallet to cryptocurrency wallet will be changed from the previous method of entering the payment password to the timely input of the Google verification code. तो अब जहां पर आपको जितनी भी आपने वॉलेट से क्रिप्टो करेंसी के वॉलेट में जो आप पहले मेथड के साथ पेमेंट पासवर्ड के थ्रू अपनी पेमेंट को ट्रांसफर करते थे, वो अभी आपको GOOGLE VERIFICATION CODE के थ्रू करनी पड़ेगी। At the time the investor capital security and information security will get qualitatively. तो जहां पर आपका जो कैपिटल है उसकी सिक्योरिटी और इन्फॉर्मेशन की सिक्योरिटी जो है वो बढ़ जाएगी। सेकंड क्वेश्चन क्या है कि for the new investor registration issue, ये जो रजिस्ट्रेशन का इशू है जब से MTFE start हुआ है इंडिया के कुछ कस्टमर को आ रहा है कि जब हम रजिस्ट्रेशन करने जाते हैं तो वहां पर हमें ओटीपी नहीं आता। तो जहां पर इनका क्या कहना है कि आप जो भी रजिस्ट्रेशन करो सबसे पहले ईमेल से उसको स्टार्ट करो।
अगर आपकी ईमेल के ऊपर ओटीपी नहीं आता तो फिर आप मोबाइल से करो। अगर आपके मोबाइल के ऊपर भी ओटीपी नहीं आता तो आप एक बार फ़ोन चेंज करके किसी दूसरे फ़ोन से करके देखो। अगर नहीं होता तो आपको फिर से वही मेथड अपनाना पड़ेगा, उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन जो है कस्टमर केयर से करनी पड़ेगी। लेकिन जैसे ही कस्टमर केयर आपकी रजिस्ट्रेशन डन कर देता है, आपको जो लॉगिन पासवर्ड मिलता है या पेमेंट पासवर्ड मिलता है, उसको आपने उसी टाइम रीसेट कर लेना है। तो रीसेट करना जहाँ पर अपना पासवर्ड जो है वो मत भूलना। कि जहाँ पर तीसरा जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि जो कस्टमर सर्विस है वो रिप्लाई जल्दी नहीं करती, बहुत बड़ा इशू कि सर हमने कस्टमर सर्विस को मैसेज किया लेकिन वहाँ से कोई भी रिप्लाई नहीं आ रहा। इसके लिए उन्होंने बोला है the customer service department has added the online customer service amount, कि जितनी भी कस्टमर सर्विस हैं उसको हमने और बढ़ा दिया है और ज़्यादा आपको नंबर मिलेंगे, ये आपकी सुविधा के लिए हम करने जा रहे हैं। If there is any issue you can ask the online customer service for helping. तो अगर आपको कोई भी जहां पर प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है, तो आप उसके लिए कस्टमर सर्विस को बोल सकते हो। The officially WhatsApp customer service is also available. Before solving any issue confirm the identification of the customer service first. तो सबसे पहले जो आपकी जो कस्टमर की आइडेंटिफिकेशन होगी उसको वो प्रोसेस को डन करेंगे कि आप कौन हो, किस आईडी से हो, सारा कुछ वो आपको बताएंगे। तो फिर आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसको सुना जाएगा, वहाँ पर आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन किया जाएगा। तो ये तो पहले भी ऐसे ही चल रहा था, एज चल रहा था, देखते हैं अभी क्या इंप्रूवमेंट आती है इसमें। अगर मेरे पास जो नए नंबर आएंगे तो मैं उसको अपने ग्रुप में जरूर शेयर करूंगा। चौथा पॉइंट क्या है, for the A I smart transaction level one trading funds upper limitation, कि जहां पर जो ए जो लिमिटेशन है वो बीस हज़ार डॉलर तक की है। मैं सीधा सीधा आपको बता देता हूं कि बीस हज़ार तक आप डायरेक्ट की आईडी लगा सकते हो। मतलब कि अगर आपकी दो हज़ार वाली आईडी आपने स्टार्ट करनी तो आप डायरेक्ट लगा सकते हो, पाँच हज़ार वाली डायरेक्ट लगा सकते हो, दस हज़ार वाली डायरेक्ट लगा सकते हो, पंद्रह हज़ार वाली, उसके बाद बीस हज़ार वाली। उसके लिए आपको टीम की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने पैंतीस सौ वाली करनी है, पाँच हज़ार के ऊपर आपने लेवल टू के ऊपर जाना है, तो फिर आपको लेवल टू के लिए नीचे टीम जो है उसको लगाना पड़ेगा। पांचवा नंबर क्या है कि about whether it is possible to increase the rebate ratio of different level. तो जहां पर थोड़ी सी उन्होंने अमाउंट बढ़ा दी है, फर्स्ट लेवल के लिए अठारह परसेंट ही है, लेकिन सेकंड लेवल के मेंबर के लिए जो पहले बारह परसेंट आता था वो चौदह परसेंट कर दिया गया है। और जो थर्ड लेवल मेंबर के लिए रिबेट रेशो पहले छः परसेंट रहता था वो एडजस्ट करके सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया गया है। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है कि for could the list and conditions for every Saturday A I smart transaction be expanded, कि जो सैटरडे का ट्रेड है क्या वो एक्सपेंड कर सकते हैं इसको कि सारे लोग उस ट्रेड को कर पाएँ सैटरडे को। तो उन्होंने बोला कि जो सैटरडे मार्केट होता है वो क्रिप्टो करेंसी का होता है और क्रिप्टो करेंसी का मार्केट जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट है, ज़्यादा अप डाउन वहाँ पर मिलता है, ज़्यादा रिस्क देखने को मिलता है। इसलिए हम नहीं चाहते कि वो हर एक बंदे के लिए ओपन कर दिया जाए, वो सिर्फ उन्हीं आईडीज़ के लिए ओपन है जो आईडी पैंतीस सौ डॉलर से ऊपर की है और जिनमें कुछ हम बोल सकते हैं कि टीम ज़्यादा है। नीचे उन्होंने कुछ कंडीशन दी है कि जहां पर उन्होंने बोला है कि अगर आपकी वीकली परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रहती है, जहां आप सीईओ अचीव कर लेते हो, ये सारा कुछ करते हो, तो आप जो सैटरडे वाली ट्रेड है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। जहां आपको सेकंड पॉइंट क्या है, लेवल टू होना चाहिए आपका। और नीचे तीसरा पॉइंट क्या है कि आपकी जो अमाउंट पैंतीस सौ से ऊपर है उसके साथ साथ आपका नीचे जो टीम है अगर वो भी नौ हज़ार डॉलर से ऊपर का होगा तो फिर ही आप लेवल टू में काउंट होगे। अगर आपकी पैंतीस सौ वाली आईडी या पाँच हज़ार वाली आईडी लेवल वन के ऊपर है तो फिर आपकी ट्रेड सैटरडे वाली नहीं लगेगी।
तो दोस्तों ये सारी अपडेट थी जो मेरे पास आई। कस्टमर केयर के पास हमें जाना ही पड़ेगा अपनी फीडबैक के लिए। कस्टमर केयर के नंबर बढ़ा रहे हैं ये लोग। और दूसरा, जहां पर जिन लोगों का फंड इनकरेक्ट पासवर्ड की तरफ से हुआ है उनका कोई सोल्यूशन नहीं है। हाँ, आगे के लिए उन्होंने बोल दिया कि हम GOOGLE VERIFICATION CODE का यूज़ करेंगे ताकि आगे से जो प्रॉब्लम आया है वो कभी ना आए। तो दोस्तों ये सारी चीज़ों के ऊपर आपने ध्यान देना है। अगर आप MTFE में हो, इसको अपनी टीम में भी फॉरवर्ड करो, हर एक बंदे को बताओ कि आप अपना पासवर्ड जो है उसको रीसेट कर लो। तो आज की इस अपडेट में इतना ही। आगे जो भी अपडेट आएगी MTFE से जुड़ी अच्छी या बुरी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना। फिर मिलेंगे, थैंक यू।